नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आज आपके सामने हम पर्सनली बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ चुके हैं और ये इतना इंपॉर्टेंट वीडियो है आप लोगों के लिए कि आप लोग समझ भी नहीं सकते हैं कि आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप लोग इस वीडियो को मिस कर देंगे तो हम आपसे हाथ मिला के चैलेंज दे रहे हैं कि आप अपने लाइफ में पछताएँगे हमेशा। और पछताना आप नहीं चाहते हैं तो इस वीडियो को आप एंड तक देखना, क्योंकि हमारे चैनल पे हमने हर एक तरह का वीडियो अपलोड किया है, चाहे वो पेनी स्टॉक्स पेनी स्टॉक्स नहीं हाँ पेनी स्टॉक्स के बारे में भी अपलोड किया है इज़ my trip बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो हमने आपके साथ कवर किया। आज हम आपके साथ, मैंने आपके, आपको ज़्यादा रिटर्न कैसे लेना है उसके बारे में वीडियो अपलोड किया, आप चैनल पर जाके देख लीजिएगा। हमने ये भी अपलोड किया कि आपको ज़्यादा रिटर्न्स के साथ साथ, मतलब वो तो रिटर्न लेना किसी भी स्टॉक से ज़्यादा रिटर्न कैसे लेते हैं वो बताया आपको हमने। हमने ये भी बताया कि आपको एवरेज कैसे करते हैं, एवरेज से ज़्यादा रिटर्न आप ले पाते हैं, वो भी बताया आपको हमने। बहुत बड़ा तीर मारने वाला चीज़ है नहीं, बहुत आसान चीज़ है, आप समझ जाओगे, बहुत आसान तरीके से समझाया गया है। हमने आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में बताया कल के वीडियो में जिसमें आप हाई रिटर्न्स ले सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे इन्वेस्टर्स भी हैं जो ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहते हैं पैसा और वो चाहते हैं कि लॉन्ग टर्म पे उनका पैसा बना रहे, है ना, लॉन्ग टर्म पे उनका पैसा बना रहे और रिटर्न्स भी अच्छा मिले लॉन्ग टर्म पे, जिसमें उनके पैसे के साथ कहीं छेड़छाड़ ना हो कि कभी मार्केट पता चला कि अभी ऑल टाइम हाई पे है और कुछ शेयर्स ऐसे हैं जो और नीचे आके और 10 साल 5 साल के लिए वैसे ही अटके रह जाएँगे, तो आपको फ़ायदा एट the end में मिलने वाला नहीं है। आप ज़रा सोच के देखिए, कुछ ऐसे शेयर्स जो अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं और वो यदि अगर 4-5 साल तक या 2 साल तक ऐसे ही चलता रहा तो आपका फ़ायदा क्या ही हो जाएगा, आप हमें बताइए। ये हमारा हाल का पोर्टफोलियो है, इस पर आप ध्यान मत दीजिएगा। किसी भी इन्वेस्टमेंट को करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से संपर्क ज़रूर करें। आज के वीडियो के अंदर हम आपके साथ कवर करने वाले हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स जिसमें आप अगर निवेश करते हैं तो जैसे बैंक में 10 साल में पैसा बनता है, इसमें आपका बनेगा 3 साल में पैसा डबल हो जाएगा, 2 साल में, ठीक है, 2-3 साल में पैसा डबल हो जाएगा, लेकिन वो पैसा हमेशा उसी तरीके से बढ़ेगा। कभी आपका पैसा वो कहीं से ऐसा नहीं होगा कि आज बढ़ गया तो कल डाउन हो गया। वो तो होता है शेयर मार्केट के अंदर, मतलब ऐसा नहीं कि कहने का मतलब ये कि मान लीजिए कि आज कोई ऐसा स्टॉक है जो ऊपर है और वो अगले 1 साल तक या 2 साल तक वो अच्छे तरीके से बूम नहीं कर रहे, फिर एट the end में रिजल्ट आपको अच्छा नहीं मिलेगा। कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो बहुत कम टाइम पे हाई रिटर्न्स दे जाते हैं, कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं, और कुछ ऐसे भी स्टॉक्स हैं जो लॉन्ग टर्म के साथ चलते हैं आप। देखिए, आप कितने भी पॉपुलर कंपनी के साथ आगे बढ़ें, रिलायंस इंडस्ट्री जिसके जिस मैंने हर शेयर के बारे में आपको बताया अपने वीडियो के अंदर। आप मेरे बातों को अगर ध्यान से सुनेंगे तो आप बहुत अच्छे खासे शेयर मार्केट में लॉन्ग टर्म में रिटर्न ले पाएंगे। तो आज का वीडियो खास करके उन इन्वेस्टर के लिए है जो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहते हैं, और उनको बहुत जो उन्हीं लोगों के लिए नहीं है, ये हर एक पर्सन के लिए है जो ये समझ रहे हैं कि अगर मैं मानता हूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं जो लॉन्ग टर्म पे निवेश करते हैं और मैं उन्हें ही अप्रिसिएट करता हूँ जो लॉन्ग टर्म पे बने रहते हैं, क्योंकि शेयर मार्केट पेशेंस का गेम है। आप अगर पेशेंस के साथ अगर इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, होप आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। जैसे कि आप मान लीजिए एक साल में रिटर्न देखिए, निगेटिव रिटर्न नहीं मिलेगा, कंसिस्टेंट रिटर्न तो नहीं मिला है, लेकिन फिर भी अभी ये मार्केट ऊपर जाने वाला है और ऊपर जाने वाला है तो आपको यहाँ पर रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे। आप पाँच साल में देख लें तो आपके पैसे को डेढ़ गुना के करीब किया है इस स्टॉक ने। आप ऑल टाइम देख लें तो अभी तक इसका ग्राफ नीचे तो नहीं गया है, अभी डे बाय डे अप ही हो रहा है और अप होगा ही। तो कहने का मतलब क्या हुआ, निवेश करें, घबराएं ना कि यहाँ पे आपको रिटर्न्स नहीं मिलेंगे, रिटर्न्स आपको मिलेंगे। आपको सिर्फ निवेश करना है और लॉन्ग टर्म पे बने रहना है। आपके पैसे को ये अच्छा परसेंटेज से रिटर्न देगा। देखिए पैसे को साठ गुना के करीब किया है इस कंपनी ने आपके पैसे को, यानी कि आप एक लाख डाले होते, भले ही आप बीस साल पहले डाले होते, लेकिन आपके पैसे को एट एट the end में ये आपके पैसे को साठ गुना ज़रूर करता। हमारे कहने का मतलब है कि किसी भी एक स्टॉक के अंदर आप सारे पैसे को ना लगाएं। आप अच्छे कंपनी के अंदर निवेश कर रहे हैं, कुछ ऐसे अच्छे कंपनी आपको बताएंगे जिसके अंदर अगर आप निवेश करते हैं तो दो चार पाँच हमारी बच्चियाँ बोल रही है तो इसके ऊपर आप ध्यान मत देना, ठीक है। और हाँ, एक बात और है, हाई रिटर्न या फिर कुछ ऐसे अच्छे स्टॉक्स आपको चाहिए तो आप लोग इधर व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक हमने दे रखा है, कमेंट में भी और डिस्क्रिप्शन में भी, तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप कमेंट से और या डिस्क्रिप्शन से आप अगर ज्वाइन करके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को कर लेते हैं ज्वाइन, तो आपको अच्छे अच्छे स्टॉक्स वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। सो आप लोगों को वहाँ पे हम लोग अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो है वो प्रोवाइड कर देंगे, आप लोग देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन पे लिंक हमारे व्हाट्सएप का मिल जाएगा ग्रुप का, नया ग्रुप है और आपको उससे मतलब नहीं होना चाहिए, आपको रिटर्न्स क्या मिल रहे हैं वो उससे मतलब होना चाहिए, है ना। ये हाल का इन्वेस्टमेंट है हमारा, ठीक है जी। कहने का मतलब क्या, तो चलिए मैं एक एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। चलिए वी आई मान लीजिए वी आई है, वी आई यहाँ पे 2008 से भले बना हुआ, रिटर्न कितना दिया है आपको, दिल पे हाथ रख के बताना, माइनस दिया है, ठीक है। अभी आप परचेस कर सकते हैं, प्लस देगा वो, लेकिन वो जिस रेंज पे वो लॉन्च हुआ था आप देख लीजिए कौन से रेंज पे लॉन्च हुआ था।
सत्तर अस्सी पे। फ़ायदा नहीं मिला ना, एट the end में वो लॉस ही दिया है। आप यहाँ पे टाटा स्टील का ले लें। टाटा स्टील ने आपके पैसे को लगभग से आठ गुना नौ गुना किया है, जो कि बहुत बुरा तो नहीं है। रिटर्न लेने वाले डिप में रिटर्न लेते हैं, मैंने बताया था इस, इसके बारे में बहुत पहले मैंने मेंशन किया है इस चीज़ को। कुछ हाई रिटर्न्स वाले कंपनी है जो मैंने आपके साथ शेयर करना है। आप ऐसे कंपनी जो टाटा स्टील हो गए, ऐसे ऐसे कंपनी के अंदर अगर आप निवेश करके लॉन्ग टर्म के लिए बने रहते हैं, आपको रिटर्न अच्छा मिलेगा। मैं पर्सनली आज दो स्टॉक्स आपके साथ साझा करता हूँ, जो है आईटीसी, जिसमें आप अगर लॉन्ग टर्म के लिए अभी अगर बने रहेंगे तो मैं इतना उम्मीद ज़रूर करता हूँ कि आपको लॉन्ग टर्म पे आईटीसी अच्छा रिटर्न देगा। अभी आप बाई भी करते हैं तो लॉन्ग टर्म को गोली मार दीजिए, गारंटी आपको दे रहे हैं कि आईटीसी को अगर आपने बाई कर लिया तो आने वाले बस एक साल में आपको रिटर्न्स मिलना शुरू हो जाएगा। रिटर्न्स यानी कि अच्छा रिटर्न, कोई बुरा रिटर्न नहीं। अच्छा जी, अभी है एक पावर ग्रिड कॉरपोरेशन, आप पावर ग्रिड में भी बने रह सकते हैं। मेरा तो सलाह ये है कि मैंने इसे 300 के रेंज पर बाई किया था, 322 के, अच्छा 315 के रेंज पर बाई किया था। पहले ही मैंने बाई किया था, बहुत पहले। मैंने कब बाई किया था एक्चुअली, मई में बाई किया था हमने, है ना। तो आपसे ये मैं बोलना चाहूँगा, पावर ग्रिड पे बने रहें आप, पावर सेक्टर की कंपनी है, निवेश आप करते हैं तो आपको रिटर्न अच्छा मिलेगा। और जाहिर सी बात है, एक्सपर्ट रेटिंग 60% है, होल्डिंग की भी यहाँ पे सलाह दी गई है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो अच्छा परफॉर्म कर रही है कंपनी, लीडर है, कोई दिक्कत नहीं है। म्यूचुअल फंड वाले भी इसके अंदर बने हुए हैं। और आप देखिए 9% म्यूचुअल फंड वाले थे, अभी हो चुके हैं 10% 11% के करीब। क्या देखने को और क्या सीखने को मिला है, रिटेलर्स यहाँ पे हैं ही नहीं। आप पावर में अगर आ रहे हो तो पावर सेक्टर में आप पावर ग्रिड कॉरपोरेशन को भी बाई करें। अच्छा जी, steel authority of India, steel की कंपनी है, निवेश करें। जितने भी देश के अंदर डेवलपमेंट होंगे तो उस डेवलपमेंट डेवलपमेंट में स्टील का उपयोग जो है वो होगा। जितने सारे डेवलपमेंट होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर, जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनेंगे, देश में जितना विकास होगा उतना ही ज़्यादा आपके लिए वो लाभदायक होगा। और देश के नींव में ये जितने सारे विकास होते हैं, चाहे वो आप जो भी ले लें, तो वो यहाँ पे ज़रूरी होता है देश के लिए। तो उसमें स्टील हो गया, हर जगह पे इनका यूज़ है। तो ये ऐसे कंपनी है, आप इसके अंदर अगर बने रहते हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंदर, रिटर्न आपको अच्छा मिलेगा, ठीक है। वहीं आप आईटीसी का ले लें और आप बाकी का ध्यान ना दें, बाकी के ऊपर आप अभी नहीं, बाकी के ऊपर कभी और बात कर लेंगे। अभी हमने बात किया आपके लॉन्ग टर्म के ऊपर, तो लॉन्ग टर्म के ऊपर आप टाटा मोटर्स के ऊपर बने रहें, सब में दस दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार अपने रेंज के ऊपर आप बने रहे सारे स्टॉक्स के अंदर, कि एक स्टॉक के अंदर अगर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं मिला तो दूसरे के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। अच्छा जी, बड़े सेक्टर के अंदर अगर हम जा रहे हैं तो आप देखेंगे कि बड़े सेक्टर में भी यहाँ पे पैसे को लगभग से सेफ तरीके से पैसे को अप किया है।
है ना? ऐसे कंपनी है जो डूबते नहीं हैं। तो जिनके मार्केट कैप अच्छे हैं, स्टॉक्स अच्छे हैं, लाइक रिलायंस इंडस्ट्री आप देखेंगे पैसे को लगभग से साठ गुना किया है। टीसीएस आप देखें पैसे को लगभग पच्चीस गुना किया है, एकदम बिल्कुल सेफ तरीके से ग्राफ्स, कहीं भी कुछ नहीं होने वाला। आईसीआईसीआई देखें आप, एकदम लॉन्ग टर्म एकदम अच्छे तरीके से अभी ऊपर जा रहा है और अच्छे तरीके से ऊपर जाएगा, ऑल टाइम हाई पे है बट ये अभी ऊपर जाएगा, है ना। तो आप ऐसे लोगों के अंदर निवेश करें, ऐसे कंपनी के अंदर निवेश करें जहां आपका पैसा बिल्कुल सेफ हो और एकदम लेवल से आगे बढ़े, है ना। बैंक एक ऐसा सेक्टर है जो कभी डाउन नहीं होता। चाहे आप यहाँ पे एच डी एफ सी ले लें, एच डी एफ सी को भी अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करके रखें आप, ये आपको रिटर्न देंगे लॉन्ग टर्म पे, अच्छा रिटर्न देंगे। आप देखिए, लालच ना करें कि एक साल दो साल में आपको रिटर्न लेना है। एट द एंड में आप अगर अच्छे स्टॉक्स पे बने हुए हैं जो रिटर्न भले ही कम दे रहे हैं, आपको एक टाइम पे एक स्टॉक जो है नई कंपनी, वो एक टाइम पे आपको रिटर्न दे देगी, लेकिन फिर आपको इसके अंदर बार बार से छेड़छाड़ करना पड़ेगा। और ये भले ही आपको रिटर्न कम दे रही है, लेकिन ये आपको कंसिस्टेंट रिटर्न दे रही है, जिसकी वजह से क्या होता है ना कि कंपनी बैठी हुई नहीं रहती एक दो साल तक, ऐसे ही बढ़ती रहती है ये कंपनी। इसके अंदर खास बात इसी है कि लॉन्ग टर्म के नज़रिए से आप देख रहे हैं तो बड़ी कंपनी के अंदर आप निवेश करें। ये ना सोचे कि इसके अंदर रिटर्न कम, रिटर्न कम नहीं है। एट द एंड आप जिस तरीके से देख रहे हैं उस नज़रिए से यहाँ पे आपको रिटर्न्स उतने ही मिलने वाले हैं, है ना। भले ही उनमें थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, लेकिन कुछ बड़ी कंपनी के अंदर भी आप निवेश करें, कुछ वैसे कंपनी के अंदर भी निवेश करें जो लॉन्ग टर्म पे अच्छा रिटर्न देगा, है ना। जैसे एल एन टी तो छोड़ दीजिए, जो अभी नीचे के बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो मैं आपको दिखा देता हूँ जिसके अंदर आप निवेश कर सकते हैं। जैसे कि I R F C हो गया, I R F C के अंदर अभी बाई कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ऐसे स्टॉक्स को आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करके रख सकते हैं। और बारिश आ गया है, आज का वीडियो इतने पे एंड करेंगे। आज मार्केट खुलते ही आपको अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो है हम प्रोवाइड कर देंगे, तो बारिश मोबाइल पे लग जाएगा, ठीक है। तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन पे और कमेंट में। Thank you so much guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।